अब लोग उमीद्य बहुत बहतन होंगे आज की विडियो में फिर्टियम में बात करेंगे हैं आरविए के फिनेशल अवेंडियो मेंसेजर नंबर फॉर की तो यह इसके चोथी वीडियो है सीरिस की इसमें 20 वीडियो होंगी तो यह फिर्टियो शुरू करते हैं दिखेंगे जो फॉर्थ मैसेज होगा time value of money दिखेंगे बताते हैं कि पैसे की अपनी एक value होती है आज जो आपके 100 रुपी की value है कल की वह 100 रुपी की value क्या रहेगी या तो घटेगी या फिर बढ़ेगी तो कुछ ना कुछ value में उसको जो value differences आएगा that is called time value दिखेंगे में लिखेंगे consider the following scenario assuming an interest rate a discount rate of 10% the value of 100 rupees invested at say 10% interest compounded yearly will become 121 rupees into years that is called future value दिखेंगे आप 100 रुपी आज invest करते हैं दो साल के लिए 10% पे तो जो दो साल के बज़ उसकी value हो जाएगी 121 रुपी that is called future value वो उसकी future value हो गई और आज जो हमारे बस पैसा है वो हमारी present value है तो आपने दिखा कि पैसे के अपनी एक value होती है present value और future value अब यहां मेरे उने बताया है कि if money is not invested wisely it can lose value due to inflation अगर आप ऐसे को समझदारी से invest नहीं करते हैं तो वो inflation के कारण उसकी value जो down जाएगी वो value कुछ खोदेगा उसमें it is a return on an investment of 100 is a 5% inflation rate is 7% then the real return is minus 2% तो money has lost value for the extent of 2 rupees देगे fantasy में बताया example दिया है माले जो 100 रुपे पे आप invest करते हैं और उस पर आपको 5% का return मिलता है और लेकिन जो inflation है जो महंगाई है वो 7% पर है तो आपके जो real return होगा वो minus 2% होगा तो इस परकार आपने 100 रुपे पे minus 2% कितना होगा तो रुपे आपने 2 रुपे खो दिये आपको लग रहा है कि आपका पैसा 5 रुपे से बढ़ गया लेकिन आपका inflation की फिरसे पैसा खतम होगे घट किया आपसमें hence the compensate for inflation and other factors financial institution pay interest if you deposit money तो friends इसलिए जो financial institution है वहाँ पर हम जब भी कुछ पैसा invest करते हैं तो वो इसको inflation और जो other factors उनको compensate करने के लिए हमें interest देते हैं हमें ब्याज देते हैं and charge interest if you borrow money in the same way वो interest फिर charge करते हैं अगरा पैसा उनसे उधार लेते हैं loan लेते हैं तो hence it is essential to save and interest invest in appropriate financial products to earn a rate of return above the rate of inflation to preserve the future value of money तो friends इसलिए अब जब भी कुछ investment कर रहे हैं जैसे हमने पहले भी इस वीडियो में बात की थी कि inflation को हमें जरूर देखना है उसका जो return आ रहा है वो कितना आ रहा है इंफलेशन से जदा है या कम है अगर inflation से कम है तो पैसे आपको गरूर नहीं कर पाएगा आपको बस लगएगा कि ठीक है पैसे थो तरह बट रहा है लेकिन inflation की जो मार पट रही है उसकी जो value है पैसे की कि वो कम हो जाएगी तो friends इसमें आप सबको यहीं बताया है कि पैसे की value होती है प्रजेंट भी future पे क्या differences होते हैं और क्या हो सकते हैं और आप इसको कैसे बचा सकते हैं तो friends इस वीडियो में इतना ही फिर मिलेंगे इसकी next 5th वीडियो में तब तक लिए thank you bye bye